नमस्कार, मैं रौनक शुक्ला, PrimeNews24 में आपका स्वागत है। खबर उत्तराखंड से है। उत्तराखंड के हरिद्वार में 2021 में होने वाले महाकुंभ को सफल बनाने को लेकर बैठकों का दौर जारी है। इसी कड़ी के चलते कल महाकुंभ को भव्य एवं शांतिपूर्ण तरीके से कराने के लिए गुरुवार को मुख्यमंत्री आवास में शहरी विकास मंत्री श्री मदन कौशिक, अखाड़ा परिषदों, शासन एवं कुंभ मेला के उच्च अधिकारियों के साथ बैठक की। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने कहा कि अखाड़ा परिषद के सभी संतों के सुझाव को सरकार गंभीरता से ले रही है। सीएम रावत ने कहा कि करोड़ों की संख्या में श्रद्धालु हरिद्वार कुंभ में आए, इसके लिए व्यापक स्तर पर प्रचार प्रसार किया जाएगा। इसके साथ ही उनकी सुख सुविधाओं का भी पूरा ध्यान रखा जाएगा एवं सभी व्यवस्थाएं दुरुस्त कर ली जाएंगी। शहरी विकास मंत्री मदन कौशिक ने कहा कि आगामी महाकुंभ एक बहुत बड़ी चुनौती है। सकुशल कुंभ कराने के लिए विस्तृत कार्य योजना बनाई जा रही है। संत समाज के आशीर्वाद से सकुशल कुंभ का आयोजन किया जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि कुंभ में स्वच्छता का विशेष ध्यान दिया जाएगा। अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष श्री महंत नरेंद्र गिरी ने कहा कि शांतिपूर्ण कुंभ मेला संपन्न कराने के लिए राज्य सरकार को पूरा सहयोग दिया जाएगा। शाही स्नानों की तिथि जल्द घोषित की जाएगी। बैठक में मेला आईजी श्री संजय गुंजयाल एवं अपर मेला अधिकारी श्री ललित नारायण मिश्रा ने अपने व्यापक प्रस्तुतिकरण के माध्यम से कुंभ के आयोजन से संबंधित व्यवस्थाओं की जानकारी दी। इस अवसर पर अपर मुख्य सचिव श्री ओम प्रकाश, डीजी कानून एवं व्यवस्था श्री अशोक कुमार, सचिव श्री अरविंद सिंह याकी, अपर सचिव श्री विनोद कुमार सुमन, जिलाधिकारी हरिद्वार श्री दीपेंद्र कुमार चौधरी, एसएसपी हरिद्वार श्री सेंथिल अबुदई, एसएसपी मेला श्री जन्मेजय खंडूड़ी, अपर मेलाधिकारी श्री हरवीर सिंह आदि उपस्थित थे। PrimeNews24 के लिए ब्यूरो रिपोर्ट, उत्तराखंड।